हाँ तो दोस्तों, Aditya Birla Sun Life AMC के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Aditya Birla Sun Life AMC के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले अगर हम रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में रेवेन्यू 0.9 परसेंटेज से बढ़ा है और ये नंबर आया है 334 करोड़ पे। लेकिन जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो 4 परसेंटेज से गिरी है और ये नंबर आया है 166 करोड़ पे। तो देखिए, प्रॉफिटेबिलिटी इसलिए गिरी है क्योंकि जो अदर इनकम जो है कंपनी की अदर इनकम पिछले क्वार्टर में ज़्यादा थी और उसी की वजह से ये प्रॉफिट वाला पार्ट हमें गिरता हुआ नजर आ रहा है। बाकी अगर हम देखेंगे तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में सेम परफॉर्मेंस हमें यहाँ पे देखने को मिला है। अब अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस के रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 20% की ग्रोथ हमें यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखने को मिली है, लेकिन जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो 26% से बढ़ी है और ये नंबर आया है 166 करोड़ पे। तो देखा जाए तो profitability growth year on year basis पे काफ़ी अच्छा है और अगर हम क्वार्टरली बेसिस पर देखेंगे तो एक कांस्टेंट परफॉर्मेंस हमें यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे देखने को मिला है। तो देखिए 524 पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है और लगभग 712 का इसका आईपीओ का प्राइस था। तो वहां से अगर हम देखेंगे तो लगभग 25% ये स्टॉक ऑलरेडी नीचे आ चुका है। तो देखिए यहाँ पर आपको पेशेंस रखना पड़ेगा अगर आपने इन्वेस्ट किया हुआ है। तो मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि मुझे रियली ऐसा लगता है कि ये स्टॉक बेंचमार्क को बीट नहीं कर पाएगा, क्योंकि यहाँ पर डिविडेंड यील्ड ज़्यादा होने वाले हैं और कंपनी ने खुद ने बोला है कि 50 से 60% का जो उनका डिविडेंड पे आउट है, जो उनका कैश फ्लोज है, वो, वो, वो एट the and dividend के फॉर्म में देने वाले हैं। तो ये काफ़ी नेगेटिव मुझे लगा है, क्योंकि अगर इतना डिविडेंड पे आउट होगा तो उसका एक ही इंडिकेशन है कि आपके पास ग्रोथ का कोई साइन नहीं है, आपके पास कुछ री इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन नहीं है। तो वो मुझे थोड़ा नेगेटिव इन कंपनीज के लिए लगा है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Aditya Birla Sun Life AMC के Q3 के नंबर्स के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.